बिहार में क्या फिर बदलेगी सरकार? ये सवाल एक बार फिर सियासी गलियारों में उखने लगा है। इसकी वज़ा है बिहार को मौझूदा प्रावधानों में विशेश राजी का दरजा देने से केंद्र सरकार का इंकार करना। दरसल बिहार को विशेश राजी का दर्जा देने की मांग वाली सियासत ने एक बार फिर जोर पकड़ लिया है पहले सर्वदलिय बैठक में बीजेपी की सहियोगी जेडियू और चिराग पास्वान की पार्टी की ओर से ये मुद्दा उठाया गया था फिर लोगसभा में जेडियू की ओर से ये मांग की गई थी इस मांग का जवाब देते हुए वित्त राज्य मंत्री पंकट चौधरी ने बताया कि विशेश दर्जा राश्ट्रे विकास परिशद यारी NDC की ओर से उन राज्यों को दिया जाता है जो खास चुनोतियों का सामना करते हैं पंकर जौधरी ने कहा कि राज्य स्पेशल स्टेटस के क्राइटेरिया में बिहार फिट नहीं है इसलिए बिहार को विशेश राज्य का दर्जा नहीं मिल सकता सरकार केस फैसले के बाद बिहार की सियासत गर्मा गई है इस मुद्दे पर बिहार कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंग ने बड़ा बयान दिया है अखिलेश प्रसाद सिंग ने केंद्र की अंडिये सरकार और बिहार के मुख्य मंत्री को आड़े हातों लेते हुए सला दी है अखिलेश ने नितीश कुमार को सीम पत से इस्तीफा देने और इंडिये सरकार से जेडियो के समर्थन को वापस लेने की सलाह दी है अखिलेश प्रसाद सिंग ने कहा नितीश कुमार इंडिया गडबंधन छोड़कर इंडिये के साथ इसलिए गए थे क्योंकि डबल इंजन की सरकार बनेगी तो बिहार को विशेश राजी का दर्जा प्राप्त होगा और राजी का चहु मुखी विकास होगा सदन में केंद्र सरकार की ओर से विशेश राजी का दर्जा दिये जाने से इनकार किये जाने के बाद अब मुख्यमंत्री नितीश कुमार को सोचना है कि क्या वे केंद्र की NDA सरकार से समर्थन वापस लेंगे या बिहार में नौ बार के मुख्यमंत्री की शपत लेने वाले नितीश कुमार सीम पत से स्तीफा देंगे आखिर मुख्यमंत्री नितीश कुमार राजनीतिक लोब में कब तक सत्ता के लिए भाजपा और एंडिये का साथ देकर बिहार और विकास की गती को अवरुद करते रहेंगे समय रहते उन्हें एक स्वस्त और विकासवादी राजनीतिक विकल्ब की तलाश करनी चाहिए, जिससे राजिका चहुमों की विकास संभव हो सके और बिहार का पिछड़ापन दूर हो सके कॉंग्रेस की सला से बिहार में सियासी भुचाल आ गया है, ये पहली बार नहीं है, जब नितीश कुमार की कोई मांग नरेंद्र मोधी सरकार ने ना मानी हो, इससे पहले भी ऐसा कई बार हो चुका है, और जेडी सुप्रीमों लालुयादव ने भी नितीश से स्तीफे की मां अब देखना ये है कि आखिर नितीश कुमार क्या कदम उठाएंगे झाल